आगरा नगर निगम ने इंदौर की तर्ज पर पिंक टॉयलेट बनाए थे। नगर निगम ने उन पर डेढ़ करोड़ रुपया खर्च किया। शहर में खड़े पिंक टॉयलेटों में ज्यादातर ताला लटका हुआ मिलता है, जिसकी वजह से लोग खुले में शौच करने के लिए मजबूर हैं। इंदौर की तर्ज पर आगरा में भी पिंक टॉयलेट बनाए गए, मगर उनमें ज्यादातर ताला लटका हुआ मिलता है और लोग खुले में शौच करते हैं। इन पिंक टॉयलेट पर नगर निगम ने अभी तक लगभग डेढ़ करोड़ रुपए खर्च किए हैं। संजय प्लेस शहर का सबसे बड़ा मार्केट है, जहां नगर निगम ने बड़ी संख्या में पिंक टॉयलेट रखे थे।
समस्या तो बहुत ही है क्योंकि जो आसपास के लोग हैं, हम लोग आसपास के हैं तो हम तो बिल्डिंगों में चले जाते हैं, लेकिन जो आम पब्लिक है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा परेशानी है। उसके लिए टॉयलेट की अभी कोई व्यवस्था नहीं है। नगर निगम ने काम शुरू कर दिया है, लेकिन तीन महीने से, अभी एक महीने से काम बंद पड़ा है। टॉयलेट तो बन रहे हैं या तीन जगह बन रहे हैं, लेकिन बहुत स्लो काम हो रहा है। नगर निगम से उम्मीद यही है कि जल्दी इस चीज़ को सुचारू करें और व्यवस्था को जल्दी चालू करें।
जनकपुरी के आयोजन में नगर निगम ने यहां से पिंक टॉयलेट हटा दिए, जिसकी वजह से वहां के दुकानदार और राहगीरों को खुले में शौच करना पड़ता है। हालांकि नगर निगम वहां स्मार्ट शौचालय बना रहा है। स्मार्ट शौचालय में तीन महीने से काम चल रहा था, एक महीने से अभी काम रुका हुआ है, जिसकी वजह से दुकानदार परेशान हैं। दुकानदारों का कहना है कि आगरा नगर निगम इन शौचालय को जल्द बनवाए, क्योंकि यहाँ पिंक टॉयलेट भी हटा दिए गए हैं। स्मार्ट शौचालय का निर्माण होने से पहले यहाँ लोगों ने अतिक्रमण कर लिया है। Seanews के लिए आदर्श शर्मा की रिपोर्ट। आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल Seanews के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।